मोती तालाब के सौंदर्यीकरण के लिए वैसे तो जिला प्रशासन के द्वारा अनेकों योजनाएं चलाकर बहुत से स्वयंसेवी संस्थाओं के द्वारा अपना श्रमदान कर मोती तालाब को स्वच्छ व सुंदर बनाने के लिए समय समय पर अपने अपने स्तर से सफाई अभियान कहे या फिर श्रमदान कर तालाब के संरक्षण के लिए प्रयास किए जाते हैं। किंतु देखा जा रहा है कि दीनदयालपुरम कॉलोनी से निकलने वाले नालियों का पानी अब भी मोती तालाब के पानी में मिल रहा है, जिससे कि तालाब का पानी दूषित हो रहा है।
आपको बता दें कि इसके पूर्व भी इसी प्रकार की घटना मोती तालाब में देखने को मिली थी, जब दीनदयालपुरम का सारा पानी मोती तालाब में जा रहा था। इसको लेकर एक बार मोती तालाब की सारी मछलियां भी मर गई थी, जिसे देखते हुए नगर पालिका प्रशासन के द्वारा दीनदयालपुरम का पानी एक नाले के माध्यम से परिवर्तित कर दिया गया था। किंतु कुछ ही समय बीता की समस्या ज्यों की त्यों हो गई, जिसकी जानकारी नगर पालिका को अभी तक नहीं है। दीनदयालपुरम से जो पानी निकल रहा है वह पानी कहाँ जा रहा है? जब हमारे द्वारा देखा गया कि दीनदयालपुरम का सारा पानी तालाब में ही जा रहा है, तो इसकी पूरी जानकारी पता की गई तो यह पता चला कि बरसात के बाद से यह पानी मोती तालाब में ही जा रहा है। यह नगर पालिका की उदासीनता कहे या फिर जिम्मेदारों का इस ओर कोई ध्यान नहीं देना, इसका प्रमुख कारण भी हो सकता है। इसके पूर्व में भी नगर पालिका के द्वारा मोती तालाब और मोती गार्डन की साफ सफाई की गई थी, वह बड़ी बड़ी फोटो खिंचवा कर श्रमदान भी किया गया था। वहीं अभी कुछ दिन पहले ही स्वयंसेवी संस्थानों के द्वारा भी श्रमदान के माध्यम से मोती तालाब की सफाई की गई थी, किंतु किसी के भी द्वारा इस ओर ध्यान नहीं दिया गया कि दीनदयालपुरम का कि दीनदयालपुरम कॉलोनी का जो पानी तालाब में आ रहा है यह क्यों आ रहा है और क्या यह पानी की निकासी की व्यवस्था नहीं बनाई गई है। इसका कारण तो नगर पालिका ही अच्छे से बता सकती है। ऐसा एक मामला बूढ़ी स्थित तालाब में भी देखने को मिला था, जहां पर वार्ड की नालियों का गंदा पानी तालाब में जा रहा था, जिसकी शिकायत व्यक्ति विशेष के द्वारा की गई थी, जिस पर त्वरित ही एनजीटी के द्वारा संज्ञान लेकर नगर पालिका पर फाइन भी लगाया गया था। उसके बाद नगर पालिका के द्वारा वहाँ व्यवस्था भी बना ली गई थी, लेकिन वर्तमान समय की बात करें तो अभी नगर पालिका के द्वारा तालाबों को लेकर कोई व्यवस्था देखने को नहीं मिल पा रही है। वहीं किशोर कनुजिया बताते हैं कि मोती तालाब में दीनदयालपुरम की कॉलोनी के दो, दो नालियों से पानी आ रहा है और यह पानी बहुत लंबे समय से तालाब में आ रहा है। वहाँ भी चाहते हैं कि वार्ड का गंदा पानी तालाब में नहीं आना चाहिए, क्योंकि कई बार नगर पालिका के द्वारा केमिकल युक्त रसायन का छिड़काव किया जाता है, जिससे यह पानी यदि तालाब में जाएगा तो तालाब के जीव जंतु मर सकते हैं और पानी में संक्रमण फैलने के भी खतरा बना रहता है।
में?
हाँ, बाहर का पानी आता है।
कहाँ कहाँ का?
अपने उस साइड में भी आता है और इधर से वो, वो आगे भी है नाला, वो वो कुंटे से लेके पूरा पानी यहाँ आता, वो बस्ती का पानी इधर ही आता है पूरा।
तो तालाब का पानी तो गंदा हो जाता होगा फिर?
नहीं, गंदा नहीं होता।
गंदा नहीं होता, साफ ही है, साफ ही है।
हाँ, साफ है। है, साफ है, हाँ, साफ है।
तो अब पानी आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए यहाँ पे?
पानी बहने की जगह नहीं, पानी भी गिरता है तो पूरा तालाब वो भाग फुल हो जाता है, ये किराए तक हो जाता है।
अच्छा मतलब दूसरी जगह से निकलना चाहिए पानी।
हाँ।
ठीक।
वही वार्ड नंबर तेईस के पार्षद बाबुल कवाच बताते हैं कि आपके द्वारा जो ये मामला संज्ञान में लाया जा रहा है, इस विषय को लेकर हमारे द्वारा नगर पालिका को आवेदन दिया जाएगा और वहां से नाली निकासी कर उस पानी को बंद कर दिया जाएगा। जबकि हमने बरसात के समय में भी इस पानी के तालाब में जाने से रोका था, किंतु अभी यह कैसे पानी तालाब में जा रहा है इसकी जानकारी हमें नहीं है, लेकिन आपके द्वारा बताया गया है तो इस मामले को त्वरित ही संज्ञान में लिया जाएगा।